नमस्कार मैं हूँ अंजली भंडारी और हमारे खास खारिक्रम वंदे मात्रम में आपका बहुत-बहुत स्वागत है 56 दिनों की लंबी चुटियों से लोटने के बाद कॉंग्रस के वपाध्यक्ष राहूल गांधी नए और आकरमक तेवरों में नजल आ रहे हैं आपको बता रहे कि महज एक महीने के अंदर अंदर राहूल पांच राजियों का दौरा कर चुके हैं विड़त के सानों से जाकर मिल रहे हैं पद्यात्राएं निकाल रहे हैं राहूल के इस नए अव्तार से जहां एक और पार्टी में खुशी के लहर है वहीं दूसरी और उन्हें पार्टी अध्यष्ट बनाए जाने को लेकर भी अटकलें तेज होती देख रहे हैं हमारे आज के खास कारिकरम वंदे मात्रम में आज हम इसी पर चर्चा करेंगे कि आखिर क्या वाज़ा है कि पार्टी अध्यष्ट को लेकर इतनी अस्मंजस की स्थिती कॉंग्रस के भीतर बनी हुई है और इसी चर्चा पे हमारे साथ ठाकुर धिरिंदर सिंग जी जो की कॉंग्रस नेता है वो हमारे साथ इस चर्चा में चुरेंगे आपका बहुत बहुत स्वागत है जो की सपह लेता है वो भी हमारे साथ इस चर्चा में चुरेंगे तो चलिए शुरूात करते हैं वंदे मात्रम की तो राहूल को पार्टी अध्यक्ष बनाए जाने को लेकर जहां एक और कॉंग्रिस में दो फार है वहीं दूसरी कॉंग्रिस के वरष नेता और अपूर्व किंद्रे मंत्री जैराम रमिश का कहना है कि साल राहूल अध्यक्ष बनाए जा सकते हैं cette report कॉंग्रिस नेता जैराम रमेश का बड़ा बयान राहूल को जल्द मिल सकती है कॉंग्रिस की कमान हात को मजबूत करेंगे राहूल शेत्री नेताओं को आगे लाने की तयारी कॉंग्रिस के नए सेनापती बनेंगे राहूल 56 दिनों के लंबी चुट्टियों से लोटने के बाद जहां कॉंग्रेस के युवराज नए और आकरामक तेवरों में नजर आ रहे हैं वही राहुल को अब पार्टी का अध्यक्ष बनाय जाने को लेकर भी अटकलें तेज होती दिख रही हैं जहां बीते दिनों रहुल को अध्यक्ष बनाय जाने को लेकर पार्टी में दो फाल बन गई थी वही इसी कड़ी में पार्टी के वरिष्ठ नेता और पूरो केंडरी मंत्री जैराम रमेश ने ये बयान दिया है कि रहुल को इस साल के अंट तक पार्टी अध्यक्ष बनाय ज जाने की बात करते वे कहा कि रहुल का इरादा शेत्रे चेहरों को बढ़ावा दे कर नहिरू के काल के संगठन की तरज पर इसका निर्मान करना है पूर्व केंडरे मंत्री ने कहा कि रहुल मानते हैं कि पार्टी को राजस्तर के नित्रत की जरूरत है और इसके लिए वे श राहुल की ताजबोशी, इस साल के अंध तक वो पाती है या नहीं। Bureau Report, साधना News जो कॉंगरस में वरिष नेता है, जैराम रमेश, उन्होंने क्या कुछ कहा है पार्टी अधिश को लेकर, यानि कि राहुल गांधी क्या पार्टी अधिश बनेंगे या नहीं बनेंगे, क्या कुछ उन्होंने कहा था, वो आपको सिल्वादे हैं। If you are asking me whether Mr. Rahul Ghandli will become Congress President in 2015, the answer is most definitely, most probably. When in 2015, I can't say. That depends on him, it depends on the Congress President, it depends on senior leaders, many factors. But in 2015, it is reasonable to assume. तो Congress का सेनापती कौन होगा, अज यही एक बड़ा सवाल है, इसी पर हम चरचा करेंगे, हमारे साथ Congress नेता चाकुर धिरिंद्र सिंग्ची मौजूद है in studio में, धिरिंद्र सिंग्ची सबसे पहले मैं आपके पास आना चाहूंगी, Congress का जो सेनापती कौन होगा, यह सवाल म आपके नहीं पूछूंगे, लेकिन एक सवाल जो यहां पर आ रहा है, कि Congress के जो कुछ नेता है, वो यह कह रहे हैं, कि आप Congress की जो कमान है, अध्यक्षपत की, वो राहूल गांधी को संभाल लेनी चाहिए, लेकिन दूसरा जो धड़ा है, वो यह नहीं, विरोध नहीं कर लेकिन यह कह रहा है, कि सुनिया गांधी को ही यह कमान समाले रहने चाहिए, हाली के दुनों में शायर ही ऐसा कभी सुनने को मिला होगा कि Congress में इस तरीके की दोफार नज़र आ रही है, लेकिन आपको बता दूँ कि Congress एक लोकतांत्रिक पार्टी है, और नेता क्या बयान द रहे हैं, उनकी जो सैली है कार्य करने की, और उनमें जो योग गता है, उसके बारे में आज पूरा देश देख रहा है, जिस तरीके से उन्होंने किसानों के मुद्दे, मजदूरों की समस्याओं को रास्टी है, इस तर पर उठाया है, और उनके घरों में जाकर, उनकी समस जी अध्यक्ष बनते हैं तो ये तो तेह करेगी वर्किंग कमेटी हमारी जी और उसमें अगर कोई बयान बाजी करता तो यह अभी तक उनका निजी बयान है और इस बारे में आने वाले समय में आपको पताचन जाएगा बिल्कुल दिरेंदर जी लेकिन नीजे बयान उसी जो कोण अध्यक्ष बनेगा पार्टी का इसमें अस्मेंजकि सिथी बनी विए आकि क्या को इस प्रतिक्रिया है देखेंट दिभी की यह के पार्टी का बता है कि कि अध्यक्ष को कौण बणे तर भर कि उनका कि जिसम रहा राहूल जी अब इस समय कोई होता नहीं है इनके पास, कोई विचार नहीं है इनके पास, उत्रप्रदेश पर आने के लिए अभी भाई दिरेंदर की कह रहे थे, कि किसानों की बात पहते हैं, ये बड़ा विशे, बहुत बड़ा विशे है, और ये गंभीर विशे भी है, जब सर्टार मे कैई रहे हैं, जब के दर बर इइनके सर्टार नहीं पूछता है, आज उत्रप्रदेश में सर्टार समाजबाजी पासि की है, नौजवान उक्वंतरी हैं, किसानों के दर्द को समझते हैं और किसानों के दर्द को पूरी तरीके से बातना चाहते है, अंज़ी जी, मैं कि बात है चाहिए वो परधान मंत्री जहें हो आपके देखा वो देश का तवरा कर रहे हैं राहूर जी करी 30-40 दिन जायब रहते हैं उनको यह भी नहीं पता करता है कि सदन चलना आए सदन में क्या मुद्दा देना चाहिए जितक्स को कैसे फेज करना चाहिए आज यह विजे गुमार जी बात उत्तर प्रदेश की की जाये लेकिन एक बात तो साफ है ना किन चुटियों से वापस लोटने के बाद जिस आखरमक का रूप में दिखे हैं राहूल गांधी वो क्या चुंसे का विश्य समाधवादी पार्टी के लिए बन सकता है क्योंकि भूलना प्रदेश के लिए बन सकता है वाँ पर जाये लेकिन विजे दी अच्छे में से तो बीजे पी के पाले में तिर भी आप यह कह रहे हैं कि समाधवादी पार्टी का डगा बोलता है वहां पर लेकिन विजे दी आपको नहीं लगता कि राहूल गांधी के इस नए रूप को इतना हलके तोर पर नहीं लिया जा सकता विदान सबा चुनाव नजदीक है विजे पी एक और तयारियां कर रही है तो कॉंग्रेस पीछे अटने वाली नहीं है अधिरी जी हमने विकाद किया है हम विकाद के मुझ्जर पर चुनाव नजदे जिस्ट्र में आज आए हम के इसारों के मुझ्जर परचुनाव नजदें तो राहूल गांधी को अध्यक्ष बनाए जाने को लेकर कॉंग्रस प्रवक्तार टॉम वटकन से खास बात चीट की है हमारी संवलाता दीलम शुकला दिवांगने आई आपको सुनवाते हैं हमाई साथ कॉंग्रस के प्रवक्तार टॉम वटकन है वड़कन जी रमेश जराम रमेश ने एक बयान दिया है कि राहूल गांधी अगले प्रेजिडेंट हो सकते हैं कॉंबेश को. technvicorship सिजब आयेंगे एंदी हम लोग और भी मजबूत होकर काम करेंगे क्या अब लगता है रहुल गांदी जी उतने मजबूत हो चुके हैं जली सोनिया गांदी हैं क्योंकि उनकी जगा ने वो लिगे सोनिया गांदी जी राहुल जी हमारा शक्ति हमारा प्रेना है हम इनको दोनों अलग नहीं देखते हैं दोनों हमारे सबसे प्रमुक्र नेता हैं तो हम कोई कोशिश नहीं करेंगे कि दिवारे बिल्ट काप परें ये दोनों हमारा शक्ती है तो इस शक्ती को हम मजबूत रखेंगे और मैं समझता हूँ राउल जी हो ये सुनिया जी हो पार्टी को मजबूत ही करेंगे तो फिर जरूरत क्या है बदलाओ की अगर दोनों एक ही है तो फिर बदलाओ की जरूरत क्या है मैं रियाक कर रहा था कि आपके स्टेट्मेंट में अगर आपने कहा उन्होंने कहा तो हम सब चाहते हैं कि राहुल जी प्रेजिन बने और इस सी चीज़ पर मैं रियाक कर रहा था तो साफ है सभी की हसरत यही है कि राहुल गांधी अगले अध्यक्ष बने कॉंग्रेस के लेकिन इसके लिए राहुल गांधी कितने तयार है इसका जवाब राहुल गांधी ही दे सकते हैं और हमारे साथ इस वक्त वरिष्ट पत्रकार अफधेश कुमार जी भी हमारे साथ इस चर्चर्चर में चुड़ गए है अफधेश कुमार जी आपकी भास आना चाहूंगी मैं प्रॉब्लम क्या चल रही है पार्टी के भीतर? कॉंग्रेस का बीतर आकि क्या प्रॉब्लम चल रही है पार्टी अभी पार्टी बनी होई है और कॉंग्रेस के निताओं में एक बड़ा वर्ग है जो मानता है कि उसी पार्टी के अध्यक्ष या उसी पार्टी के नित्रित में अगर पुनरवाफसी हमारी राजनिती और सत्ता में होनी है तो उसी में होनी है रहरा के करती है इसलिए कॉंग्रेस में जो लोग भी उस पार्टी के निष्थावान है और ज्यादा तर लोग इसमें निष्था रखते हैं तो उनके लिए राहूल गांदी ही उनके भविश्च की उम्मीद है अगर राहूल गांधी नहीं है, प्रियंका गांधी नहीं है, सोनिया गांधी नहीं है तो कॉंग्रेस का मतलब यहाँ पूर्ण विरामफूल ले स्टॉप हो जाता है लेकिन जो समस्या थी वो यह थी कि जब कॉंग्रेस 2014 में अपने जीवन की सबसे बुरी पराजय का शिकार हुई तो पहली बार उस पडिवार के खिलाब जगह जगह आवाज उठे, केरल से आवाज उठा, राजस्थान से उठे, गुजरात से उठा, यूपी तक से उठा पहुल गांधी को विपक्ष में आने के बाद आगे बरके नित्रित उकर्कियों दिखाना चाहिए कि उनके अंदर कॉंग्रेस को समालने की छमता है तो जो उनसच दिनों का उनका अज्यात वास्था, विपशना वास आप कह दीजिए, ध्यान वास कह दीजिए, या राज्यतिक प्रसिक्षन के लिए वो वास्था जब से वहां से लोटे हैं, वो लगातार संसत के अंदर और संसत के बाहर किशानों के बीच जाकर के ये कर दी है, और सोनिया गांधी के अस्वस्था के बाद वैसे भी उपाध्यक्ष होने के नाते कारकारी अध्यक्ष की उनकी भूमिका तो ही है, लेकिन अभी हाल प्लार के अगर स्थिती को देख लिया जाए, कॉंग्रेस की जो राज़तिक स्थिती है, वो प्लार दीख नही है, कॉंग्रेस इस समय नित्रित्व को लेकर विकल्प हींता है, उस परिवार के अलाबा विकल्प तलासी नहीं सकती है, या तो प्रियंका गांधी के आवाज उटी है, लेकिन जिस जंग से प्रियंका गांधी के पती रौवर्ट बढ़रा पर इतने आरोप हो चुके है, उसमें अगर वो लीडर्शिक में अगर आभी जाती है, तो वो देश में ज्यादा समस्या पैदा करेजी, लेकिन अफदेश जी यहां पर प्रॉबलम तो कुछ और ही है, प्रॉबलम यहां पर यह हो रही है, कि जो पाटी के वरिश नेता है, वो ही इस तरे के से आवाज उ तुक सारे ऐसे लोग जो इस समय सोनिया गांधी की नजदी की होके कौंग्रेस के नेता बने हुए है, उनको राहूं गांधी देखना नहीं चाते हैं, राहूं गांधी उनको बाहर करना चाते है कौंग्रेस से जवाब लेते हैं जवाब लेते हैं चाकुर दिरिंद्री सिंग जी क्या ये डर तो नहीं है वर इस नेताओं को कि अगर राहुल गांधी पार्टी अब्डेक्ट बन दे तो हमें बाहर का रास्ता दिखा दिया जाएगा अगर उन्हें इस तरीके का डर है तो उनका निजी डर हो सकता है लेकिन अगर राहुल गांधी के नेत्वत में पार्टी तरक्की करेगी तो निश्चित तोर पर सभी नेताओं का उसे फायदा होगा और इस देश का फायदा होगा तो ये बेमानी बात है कि वो नेता भेभीत है राहुल जी से ऐसा नहीं है राहुल जी का आपने बयान देखा होगा वो अपने जो सीनियर नेता हैं सभी का सम्मान करते हैं और वो इस पार्टी में सभी को साथ लेकर चलना चाहते हैं ऐसी कोई बात नहीं है कि पार्टी में किसी पुराने नेता को useless मान कर बाहर निकाला जाएगा चूँकि उन लोगों का एक बहुत बड़ा तजुर्बा है बहुत बड़ी समझ है जिसका फायदा राहुल जी पार्टी के लिए उठाना चाहेंगे कॉंग्रेस पार्टी का चहरा बदलना चाहते हैं पीरी बदलाओ पीरी बिवहार और चरितर तीनों बदलने पर आमादा है इसके कारण ही पिछले छे महीने से थोरी समस्या आ रही है तो इसलिए वो कई बार मानते हैं कि ऐसे लोग जो केवल जनता के बीच से उठके नहीं आये हैं और केवल चमचागीरी और हम लोगों के इर्दगिर्द होके नेता बने हैं और जो सही कारकरता को आने के लिए रास्ते में बादा हैं उनसे तो पिंच चुरानी ही परेगी व्यक्तिकत सम्मान की बात अलग है धिरेंदर जी लेकिर आजितिक रूप से राहुल गांदी इस बात पर बिलकुल द्रिड हैं कुछ लोगों से हमको मुक्ति पानी होगी अगर कॉंग्रेस को फिर से उसका पनुड़धार करना है तो अब देश जी मैं आपकी बात से सहमत हूँ चूंकि नई पीड़ी को राहुल जी लाना चाहते हैं और जो छेतरी है जिस तरीके से महनत कसनेता कॉंग्रेस में कार्या कर रहे हैं इस वक्त पूरे देश में उनकी जमात को भी वो जनसेवा के लिए आगे लाना चाहते हैं उनका वजूद भी है अपने अपने छेतरों में लेकिन इसका मतलब भी कदापी नहीं मान लेना चाहिए कि किसी पुराने नेता के साथ कोई दुर्वेवार किया जाएगा उनकी जो काबलियत है उन्हें उसी के अनुरूप उप्योग किया जाएगा दिरेंदर जी इस पर आएंगे ये वरिष नेताओं का क्या कुछ सोचना है इस पर मेरे पास आपके आपके लिए सवाल है लेकिन विजय गुमार जी आपको नहीं लगता उत्तर प्रदेश में यूवा मुख्यमंतरी हैं अकले शारव अगर कॉंग्रेस में इसी तरीके के जो यूवा पार्टी अज्यक्ष बनते हैं राहूल गांदी कॉंग्रेस की जो राजविक्त नईया है उससे पार लगा पाएंगे अंग्री जी मैं आपसे बताना कहता हूँ 2012 के चुनाओं में राहूल नीकूरी तरीके के अपना जामत century और 2012 के चुनाओं में उससफर पफर देश में आयुक्त बिलकुल मैं येभी कहना चाहता हूँ इवाब ऋक्मंद्री जी जब सेवमाई के गलियों से निकलते हैं तो देश में यह भी जाते हैं, यह भी जाते हैं यह भी जाते हैं進ilsा गेहु की डर्नाा की खेटी खेटी होती है। उत्र प्रदेश में तो सपख़ा की सरकार है. किसान आत्मत्या कर रहा है है. उत्र प्रदेश में किसान की सीधी तो और भी वच्छे बच्षे है क्या किया सफख़ागा रख सरकारी से ? वजय कुमार्थी मानन लेते हैं आपके बार नहीं बता राहूल गांधी को खिसानिके बारे में लेकिन लगातार लेकिन राहूल गांधी की बात कि जगर जगर ज़ाकर हरियाना हो। घसानों से मिल रहें, मुलाकात करें वत्त़ पृश्वामिल है उसमें फिर. अजिनी ती यहाज आजा चाहिए जब सासल शक्राइश सुना कि समय साथ जब किसानों के ऊपर आफ़ा आइक कलिये बहाँ से यहाज भी हैं तुना किसानों आपा उना से परएब आफ़ाइए वोर्दी अर्थ नगी और इस वीगatti उने हो एफ़ा अधिश कुमार जी ने भी एक सवाल पूछा था कि लगातार जो सबस सुप्रीमों हैं वो भी अधिकारियों को फटकार लगाते रहते हैं, तमाम मंत्रियों को फटकार लगाते रहते हैं कि काम ठीक से करो, तो ये भी माहर जाए कि जो युवा मुक्य मंत्री की तौर पर अकल करी पिर अजाई जी महिलाओं पर सबसे जए आपराद उत्तर प्रडेस में दंगों का रिकार्ड उत्तर प्रडेस में लूट मान dûत्तर प्रडेस में चैया बाह का रहें कि कानून और विवस्था और इस समय हमारे पर बात यहां पर कॉंग्रेस की चल रही है कॉंग्रेस पार्टी अध्यश्वी आपर चल रही है मुद्दे से नहीं बठकेंगे फिलाल शर्चा जी बिल्कुल वेज़े जी मैं आपके पास आऊंगे बिल्कुल चर्चा को आगे बढ़ाएंगे लेकिन इससे पहले बीजेप अध्यक्ष बना देना चाहिए कॉंग्रेस का वो किसको कह रहे हैं जिनको कहना है उनके लिए तो असारवजेनी कहनी के जरूत ही नहीं है आँ आम तोर पर कहने हैं तो इसके माने लो राजी राहुल गांडी का विरोध है और इसलिए उनको हवा बनानी की प्रयास हो रही ह मैं समझता हूं BGP के तरफ से राहू गान्दी को एक बना कि तुछ बहुत अच्छा होगा क्योंकि उसका कोई आकल नहीं है उसका कोई ग्यान नहीं है और पता नहीं कब गायब हो जाएगा तो अच्छा होगा है तो काम हो जाएगा लेकिन अभी जिस तरह से मुसीबत खड़ी कर रहे हैं लगातार राहूल गांधी संसद में भी नरेंद्र मोधी पर सवाल करके और जिस तरह से लगातार दोरे कर रहे हैं बीजेपी के खिलाफ क्या लगता आपको कही नगाई अप परिपको हो चुके हैं वो हम तो समझते हैं कि विपक्ष को ऐसा करना चाहिए, तंदुस्त रहना चाहिए, विरोध करना चाहिए, बोलना चाहिए, घुमना चाहिए, लेकिन उसमें एक सूजबूज होनी चाहिए, वो एक योजनाबद तरीके से करनी चाहिए, यहाँ एक दिन वहाँ चले गए, फिर द तो टिपनियां होती हैं कॉंग्रेस के तरह से बड़े धाइनियां होती है तो इसलिए उनके आने से उनका क्या थंदरुस्त आई एक्टिव होने से कोई हमें कोई फरक नहीं पड़ता है उससे ज्यादा इनकी मुल्कता का परिचेव होता है एक राजनेतिक के रूप में आप जो मसला है वो कॉंग्रेस के अंदर का है लेकिन बीजेपी इस बात से खुश है कि अगर राहूल गांदी को कमान सौब दी जाती है तो उनके लिए राहे आसान हो जाएंगी देखे सुब्रमनम् सामी जी ने जो कहा कि उन्हें फायदा होगा अगर राहूल गांदी जी अध्यक्ष बन जाते हैं तो ये उनकी मान सिक्ता को दर्साता है राहूल गांदी एक ऐसा व्यक्तित है इस देश के लिए जिस पर कोई भरस्ताचार कारोप नहीं है जिस तरीके इसे वो इमानदारी से अपनी पार्टी को चलाना चाहते हैं और जिस तरीके के लोगों के माध्यम से इस देश को आगे ले जाना चाहते हैं अगर ऐसे बेदाक्षभी वाले आदमी पर भी लोग इस तरीके की अनर्गल टिपडियां करेंगे तो मैं समझता हूँ ये स्वस जो लोग सदमे के कारण मारे गए अपनी फसल के नुकसान को देखकर इनकी सरकार ने उनको क्या मदद किया ये क्या मुझे बता पाएंगे इस बात को और जहां तक इन्होंने किसानों को पक्सधर बताया कि ये समाजवादी सरकार किसानों की बहुत पक्सधर है इन्होंने चुनाब से पहले वादा किया था किसानों से कि सरकार आते ही ये 6 गुनाव माफजा बढ़ा कर किसानों को देंगे और उन्हें सारी सुवदाए देंगे इन्होंने किसानों को क्या सुवदाए दिये मुज़र एकाद मैं सुनना चाहता हूं बिल्कुल आपका जवाब पूलिए याला कि किसानों के याँ पर मुद्दा नहीं है मुद्दा याँ पर यह है कि कॉंग्रेस पार्टी का अध्यक्ष पत को लेकर जो घमासान मचावा है जो संश्र मचावा है कि आकर राहूल गांधी को पार्टी अध्यक्ष बनाया जाना चाहिए और नहीं बनाया चाहिए इसी पर आजन चर्चा कर रहे हैं अध्यक्ष कुमार जी आप जिस तरीके से सुन रहे थे कि सुपर्मणेम स्वाबी ने कहा कि राजनुतिक सूजबूज नहीं है ये बात उन्होंने कहिए लेकिन उससे पहले मेरा एक सवाल है के लिए राज़तिक प्रिष्ट भूमी ढूंड़ना काफी मुश्किल साबित हो रहा है आज भी वही स्थिशाद दिख रही है यानि कि इतिहास अपने आपको दोर आ रहा है यह कहना सही है इसको इसलिए दोनों में अंतर है आज एक शाधारन आदमी भी एक एक नेता का पूरी संविच्छा जो कहते है न वो करता है कि इनकी क्या-क्या गतिविदी है तो सुरन्यम स्वामी देखे राहूल गांदे के नित्रित की छमता अभी जो है उसका परिक्षन नहीं हुआ है लेकिन जहां जहां उन्होंने कमान सभाला चुनाओं में विधान सभा चुनाओं में जादा तर जगा उसमें कॉंग्रेस की पराज़े हुई उतराखन जैसे एक आध राज्यों को छोड़ देयागा तो उसमें वो सफल नहीं हुए है और पिछले दो साल में चौदक चुनाओं में कॉंग्रेस की प्राज़े हो चुकी है राहूल और सोनिया गांदी के रहते हुए इसलिए मैं उसको बात नहीं करना हूँ कि राहूल के आधे से कांग्रेस का उध्धार हो जाएगा मैं केबल ये कह रहा हूँ कि कॉंग्रेस के बास राहूल सोनिया और प्रियंक्ता उस प्रिवार के बाहर कोई विकल नहीं है क्योंकि कोई इस समय कॉंग्रेस की एकटाब बनाय रखने वाला या जनता में जिसकी किसी रूप में पहचान हो तो ऐसा नेता कॉंग्रेस से बच्छा ही नहीं है तो कि जब आप यह पढ़ने की कोशिस कर रहे हैं आप से जवाब लेंगे लेकिन उससे पहले 1977 कि यहाँ पर बात चल लेती उस बारान जब हाई केंदर गांदी उन्हों में एक बात यहाँ पर कही थी उन्होंने का था कि मुझे लगता था कि नेत्रत्व का मतला बोती है नहीं देखिये जहां तक आप 1977 की बात कर रहे हैं वो और समयथा भी अब देस जी ने बताया सूचना तंद्र इतना प्रवल नहीं हुआ था उस वक्त लेकिन मैं आप को यह बता दूँ कि यह कोई नेट्रियूट की प्रसंद की वज़े से कॉंग्रेस पार्टी नहीं हारी 2014 का चुनाब आप इस तरीके से सोचल मीडिया का उपयोग देखते हैं जिस तरीके से सूचना तंद्र का उपयोग कर उनों इस देश के नागरिकों को लोगों को गुम्रह करने का काम किया और अच्छे देनों का वादा किया जिस तरीके से धार्मेग भावनाएं भड़काई गई तो ये विकास कोई मुद्दा नहीं था उनकी जीत का और ना कोई कॉंग्रेस की लीडर्शिप उनकी हार का कारण थी ये उन्होंने जो गुस्पिरचार इस देश के नौजवानों के जहन में भड़ दिया जिन्ता करिया क्या होना है चौणी पर सिमट गहें सर अब उसमें राहूल जी क्या करेंगे जरा ये बताईए लेकिन आप इसके नहीं मिल रहे है इस समय ताक नेताओं का है कि हम राहूल के करीबी हों हम सोनिया के करीबी हों ये जो विवादान इस समय आपकी पार्टी में है कि जनता के बीच जाने की बजाए सोनिया और राहूल के इर्दगिर्द होके हम नेताओं बने रहे हैं ये ही आपकी पार्टी की पराजय का पहले भी कारम था आगे भी ब पार्टी को आगे ले जाने का काम किया सामन जसे बिठाल के और अब नौजवान हैं राहुल जी और वो जो एक पहल करना चाहते हैं हमारी कॉंग्रेस पार्टी में नए नए चेहरे लाकर एक प्रियोग के मार्द्यम से जो लोग जादा जंता के बीच में रहकर और अच्छे तरीके से इस पार्टी और देश को आगे लेजा सके हैं लेकिन अब जो पार्टी कंदर से जो आवाज उठाई जा रही है कि राहूल को अधिक्ष बनाया जाए अधिक्ष बनाया जाए उसके लिए साथ ये कदम उठाया गया है ताकि जो भी कारे करता है उनके बीच में एक महौल पैदा कर सके और नेज फिरे से जान डाल सके अधिश जी आपके पास आना चाहूंगे राहूल गांधी पर चर्चा चल रही है लेकिन लगातार ये भी बात सामने आ रही है कि कुछ जो नेता है कि कॉंग्रेस के वरिश नेता है उनका कहना है कि अभी इतनी राजनतिक सूचबूश नहीं है अभी उन्हें अपना वो बौजूद नहीं आपको नहीं लगता कि इन गंबेर विश्यों पर और इस तरीके के कारिक्रूमों में उनका रहना पार्टी नेताओं से मिलना बेहत ज़रूरी है पूरे पूरे पिछले पंच वर्स के लोक सभा में उन्होंने केबल एक भाशन दिया था और एक प्रस इसलिए और लगातार देखिए पांच छे भासन उनके इतने कम दिनों में लोक सभा में हो गए इंटर्फियर कर दिया कुछ शब्द कांग्रेसियों को दे दिये सूर्पूर्ट की सरकार अब पता नहीं हो कितना चलेगा तो वो यह ट्रेनिंग लेके आए हैं इस समय बहु इतना स्विकार करेगी यह देखना होगा मेरी नजर में अभी तक राहूल गांधी और कॉंग्रेस ने ऐसा कुछ नहीं किया है जो विचार के आधार पर नित्रितु के आधार और कारकरम के आधार पर जो एक भरम कायम था वो दूर हो जाए वो इस्थिती अभी तक पुई परते हैं आगे साथ ही आपको बताते हैं कि राश्री युवा मोर्चा के अध्यक्ष और बीजेपी से सांसद अनराख ठाकुर से खाथ बात चीत की ही समाहता नीलम शुक्ला दिवांगर ने आई आए आपको दिखाते हैं हमाय साथ भांधी जन्ता युवा मोर्चा के अध्यक्ष और राहूल गांधी को प्रेजिजेंट बनाई जाने की बात की जारी क्या था रहूल कांग्रेस का अंतरिम निर्णे है उनको जो करना है वो करना है कॉंग्रेस झहां तो आली सीटों के तक सीमित हुई है Tschau a John जाना है कॉंग्रेस को टिय करना है सच भोलने वाला लाइंग के तो अच्छा होगा जो तैयारी करके आता तो अच्छा होगा रहूल कांधी जी को मेरी शुभ काम Ve digest Nowud Damanjiолов कि अतना हाप से कि अमेशाद जी ने भारती अंता पार्टी को दुनिया का सबसे बड़ा संवर्ठन बना लगब 11 कोड हमारे सदस्य बनने वाले हैं और यही नहीं मां सदस्य अता भयान के बाद मां संपर का भयान लोगों तक पहुंचने संपर करके उनको सक्री कारेकरता बनाने की बात करते भले राहुल गांदी जी खुट शक्री हो जाएगा धिरेनर सिंद्ध जी आपके पास आना चाहूंगे आप इक पार्टी के वरिष नेताओं में से एक है अमरंदर सिंग कैप्टन अमरंदर सिंग उनका ये कहना है कि अगर राहुल गांदी पार्टी के अब्ज़क्श बन तो ऐसी कोई मनसा राहुल जी की नहीं है मैं आपसे बारवार आगरे कर रहा हूं कि किसी को बेज़ज़त किया जाए अमरंदर सिंग हमारे बहुत बड़े नेता हैं पंज़ाब के और उनकी बहुत जरूरत है इस पार्टी को तो उन्होंने कह दिया हो वो अलग की बात है लेकिन राहुल जी की तरफ से और कंग्रेस पार्टी की तरफ से आप यकीन माने हैं मैं एक प्रवक्ता की हैसियस से आपको बताता हूँ कि ऐसी कोई बात नहीं है किसी बड़े नेता को परिशान होने की जरूरत नहीं है राहुल जी का जो रूप आज की तारीख में आप देख रहे हैं वो रूप आगे भी काइम रहेगा और वो इस पूरे देश की जो समस्या हैं और जिस तरीके से वो लोगों के बीच में जाकर उन्हें समझने का प्रयास कर रहे हैं और अपनी पार्टी को उन समस्याओं से जोड़कर इस देश में एक नई किरांती लाना चाहत जो इस टेखतें, ऐसा नही है कि Congress Party मुद्दों से भटक रही है Congress Party ने साथ साथ साल देश पर सासन किया पिरकरती का नियम होता है बदलाव, अगर कुछ बदलाव हुआ है तो उससे Congress Party सबक ले रही है और आने वाले समय में Congress Party जो कमिया रही होंगी भूथ में उनने भविस् कि उस दौरान राहूल गांधी मौजूद नहीं थे यानि कि सुनिया गांधी ने किस तरीके से पूरे विपश्ट को एक जुटकर ये मार्च निकाला ये गुर्टों शायद राहूल गांधी में है नहीं या सीखना चाहिए उन्हें धिरेंद जी कॉंग्रेस के नेता और प्रवक्ता के रूप में बैठे हैं जाहिर है उनका दाइत भी है अपने पार्टी के अपने नेता की रक्षा करना और हम लोग जितना हमला करते हैं उसमें इनको रक्षा करेंगे नहीं तो कॉंग्रेस के प्रवक्ता बैठेंगे यहां क कैसे और बनेंगे, लेकिन सच इस समय यह है, कि कॉंग्डेस के निक्रित की भी भारत में यह चुनाओ एक नकार का पड़िचायक बन के आया है, 1999 में भी भारत के लोगों ने कॉंग्रेस को नका रही था कॉंग्रेस को कि अब उसके बाद से कोई बहुमत इस देश ने नहीं दिया है राज्यों में लगवा कॉंग्रेस साफ हो चुकी है तो इस समय पार्टी के पुनर निर्मान की जरूरत है अब राहुल गांदी में कोई मेरे को आके कह दे कि वो च्छमता है कि वो पार्टी को वहां से खरा करके पुनर निर्मान कर देंगे तो मैं इस समय उसको स्विकारने के लिए त्यार नहीं हूँ ज़िपी मैं अभी भी कहता हूँ कि भारतिय जनता पार्टी के समाना अंतर एक रास्ट व्यापी सशक विपक्ष कियम को आवा सकता है कॉंग्रेस के अलावा दूसरी पार्टी दिखती नहीं है लेकिन राहुल गांदी उसकी ऐसी स्थिति कर देंगे उसमें मुझे संदे है और जो आप कहा रहे हैं देखिए उस समय भी कभी वो कलाप्टी के घर में जाते थे कभी वो उत्तर परदेश के दलितों के घर में जाकर ठारते थे राजस्थान में मन्रेगा के मजदूरों के साथ काम करते हुए रोडिया साते थे ऐसा में ही है कि वो पहली बार करने है यह सब काम राहूल गांदी पहले भी कर चुके है यहां तक कि जो इंग्लैन के विदेश मंतरी था उसके साथ आकर के उन्होंने एक दलित के घर में जाकर के और वो रहे थे उत्तर परदेश में ही तो इसलिए यह सब काम उन्होंने पहले किया और इसके कोई परिणाम कॉंग्रेस के पक्ष में हो अब देश भी माँ चीज़े का समय की बहत कमी है फाइनल कमेंट ले लेते हैं धिरिंदी सिंग जाब से फाइनल कमेंट बहत संख शुक में तो बदलाब रखने की चमता क्या पूरी तरीके से कॉंग्रेस पार्टी तयार है और आने वाले समय में एक जो है रास्टी है इस तरपर जिस तरीके से सामपरदाइकता फैला ही जा रही है देश में एक बहतर विकल्प के रूप में उपस्तित होगी कॉंग्रेस अपना सेनपती जो है वो तैयार कर रही है 2017 नजदीक है सपा के लिए कैसे संकेत है तिरी कोई चुरूर्टी नहीं है अजरीकी मैं आपके जहना चाहता हूँ देश काम करने से चलता है इसका काम सारे लोग देख चुके है समय वाली पारिटी भी 2017 में पूरा प्रचेंट से बहुमत से आएगी और उस्तर परदेश के अविशे कुमार जी मास की ज़ेगा देखना यह होगा 2017 में क्या होता है फिलाल उस पर डिसकुर्शन है मों भी नहीं करेंगे शुक्रिया विशे कुमार सिंग जी आपका सपनेता मासा जोड़े वेते इस चर्चा में अविशे कुमार जी वरिश्पत्रकार आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया इस चर्चा में शामिल होने के लिए और ठाकुर धेरें रिसिंग जी कॉंग्रेस में आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया इस चर्चा में शामिल होने के लिए फिलाल यहां पर एक सवाल यहां पर बना हुआ है कि कहा जाता है कि जो बदलाव है वो प्रक्रिति का नियम है लेकिन कॉंग्रेस के भीतर सैनपति को लेकर यह जो बदलाव है कॉंग्रेस के राजनेतिक नईया को किस तरीके से पार लगा पाएगा क्या कॉंग्रेस को नई दिल्ली के उप्राजिपाल का नाम नजीद जंग है और के जिवाल जी के लिए बस इतना ही काफी था उनसे भिड़ जाने के लिए राहुल गांधी ने कहा मोदी विदेश में मस्ती मारते हैं और मैं किसानों का दर्द समझदे के लिए थाईलेंड तक जाता हूँ मंगोलिया के सरकार ने रेज का घोड़ा भेट कर मोदी जी के साथ बड़ी नाइंसाफी की है मोदी जी की विदेश यात्राओं को देखते हुए उन्हें उड़ने वाला घोड़ा भेट करना चाहिए था प्हुलिया करता हुए